Hello, good morning and welcome back friends. आप देख रहे हैं golden era education YouTube channel. देखिए, कल की वीडियो हमारी अपलोड नहीं हो पाई थी तीस अप्रैल की, तो उसके जो क्वेश्चन है वो इस वीडियो के साथ ही हम डिस्कस करेंगे। एक मई और तीस अप्रैल की जो करंट अफेयर के क्वेश्चन है वो इसमें डिस्कस करेंगे, ठीक है। सो पूरे वीडियो को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। इसकी पीडीएफ भी डाउनलोड कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में, ठीक है। पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं आगे के करंट अफेयर्स प्राप्त करने के लिए। सबसे पहले हम लास्ट वीडियो की क्वेश्चन जो था हमारा क्विज थी वो देख लेते हैं। तो देखिए, क्विज थी कि हाल ही किस राज्य के लिए अलग से नए उच्च न्यायालय का गठन किया गया है। तो सही आंसर था आपका इस क्विज का आंध्र प्रदेश, ठीक है, इस क्विज का राइट आंसर था। चलिए अब बात करते हैं आज की करंट अफेयर की। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है अपना, किस राज्य की पुलिस द्वारा महिला सुरक्षा के लिए स्त्री शक्ति नामक एक 35 सदस्यीय विशेष टीम का गठन किया गया है? सही आंसर होगा आंध्र प्रदेश। देखिए, जो आंध्र प्रदेश पुलिस है उसी ने एक स्त्री शक्ति नामक की एक विशेष टीम का गठन किया गया है और इस टीम के अंदर 35 सदस्य हैं, ठीक है। पूरी तरीके से जितने भी जो इसमें 35 सदस्य हैं वो पूर्णतः महिला सदस्य हैं सारे के सारी। और इस टीम का गठन करने का मकसद है राज्य के अंदर महिला सुरक्षा को बढ़ावा देना ही इस टीम का गठन का मेन मकसद है, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। बाकी यहाँ पे आंध्र प्रदेश के बारे में बात कर लेते हैं थोड़ा सा। देखिए, आंध्र प्रदेश के जो गवर्नर है वर्तमान में वो कौन है? ई एस एल नरसिम्हन, ठीक है। E S L Narasimhan governor हैं और जो सी एम है वो कौन है? एन चंद्रबाबू नायडू, ठीक है। और अगर यहाँ पे मैं ऑफिशियल लैंग्वेज की बात करता हूँ तो तेलुगु इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज है, ठीक है, आंध्र प्रदेश की। चलिए अगला अपडेट देखते हैं अपना। हाल ही चर्चा में रही the girl in the pink room नामक पुस्तक किसने लिखी है? The girl in the pink room ये किसने लिखी है? ये पुस्तक लिखी गई है जो सिमोन नूराली है, इन्हीं के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है, ठीक है। देखिए, यहाँ अगर मैं बात करता हूँ इस पुस्तक के बारे में तो ये पुस्तक किसके ऊपर लिखी गई है, किस पर आधारित है? तो देखिए, ये पुस्तक आधारित है जो मतलब कि हमारे जो मतलब कि भारत के अंदर जो मानव तस्करी हो रही है, ठीक है, मानव तस्करी होती है, उसी के मुद्दे पर ये पुस्तक लिखी गई है, ठीक है। मानव तस्करी को लेकर ये पुस्तक लिखी गई है, ये चीज़ आप ध्यान रख लीजिएगा। चलिए थोड़ा सा सिमोन नूराली की बात कर लेते हैं। तो ये जो सिमोन नूराली है भारतीय मूल की ही एक छात्रा है, जिनको हाल ही में जो अमेरिका की टॉप सेवन यूनिवर्सिटी है उसके अंदर इनका चयन हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रख सकते हैं। चलिए अगला अपडेट देखते हैं अपना।
हाल ही एससीओ के रक्षा मंत्रियों का सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? सही आंसर होगा बिश्केक में। देखिए एससीओ की जो रक्षा मंत्रियों की बैठक हुई है हाल ही में इस बार की, ये कहाँ हुई है? बिश्केक, या फिर किसके द्वारा होस्ट की गई है? बिश्केक के द्वारा होस्ट की गई है। चलिए बिश्केक कहाँ है? ये है किर्गिस्तान में। किर्गिस्तान कंट्री का तो आपने नाम सुना होगा अच्छे से, उसी का ये शहर है बिश्केक, वहीं पे इस बार इसका आयोजन किया गया है। ठीक है, भारत की अगर मैं बात करता हूँ तो देखिए यहाँ पे भारत की तरफ से इसमें जो हिस्सा लिया है वो लिया है जो भारत की रक्षा मंत्री है श्रीमती निर्मला सीतारमण। भारत की वर्तमान रक्षा मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमण। उन्हीं ने इस सम्मेलन में भारत की तरफ से भारत का प्रतिनिधित्व किया है। ठीक है, देखिए रक्षा मंत्रियों की बैठक यानी कि जो एससीओ के जो सदस्य देश हैं, आठ सदस्य देश हैं एससीओ के, उन्हीं के आठों देशों के जो रक्षा मंत्री हैं उन्हीं की ये बैठक थी। और इस बैठक का इस बार का जो मुद्दा था वो था आतंकवाद। ठीक है, ये चीज़ भी आप ध्यान रख लीजिएगा। उसके बाद में देखिए थोड़ा सा एससीओ के बारे में और हम बात कर लेते हैं। तो एससीओ शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी कि एक तरीके से एक शंघाई सहयोग संगठन इसका फुल फॉर्म होता है। और ये जो संगठन है एक यूरेशियन राजनीतिक संगठन है, जिसका जो गठन किया गया था वो किया गया था 2001 में। इस संगठन का जो है स्थापना की गई थी। और ये कहाँ पर की गई थी? शंघाई के अंदर। शंघाई कहाँ है? चीन का शहर है। ठीक है, और इसीलिए इसको नाम दिया है शंघाई सहयोग संगठन। ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। देखिए इसका अगर मैं बात करता हूँ तो वर्तमान में इसको जो सदस्य देश है वो है आठ सदस्य देश है, जिसमें हमारा भारत भी शामिल है। ठीक है, भारत कब सदस्य देश बना था इसका? भारत 2017 में इसका पूर्ण सदस्य देश बना था। 2017 में भारत और पाकिस्तान जो है इसके पूर्ण सदस्य बने थे। ठीक है, देखिए इसका हेडक्वार्टर भी आप ध्यान रख लीजिएगा, बहुत बार इसका हेडक्वार्टर पूछा जाता है एससीओ का। तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? बीजिंग के अंदर है। ठीक है, बीजिंग कहाँ है? चीन की कैपिटल भी है, चीन का शहर है बीजिंग, यहीं पे इसका हेडक्वार्टर है। ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। चलिए अगला अपडेट देखते हैं अपना। हाल ही चर्चा में रहे होर्मुज जल जल डमरू मध्य के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। देखिए जो होर्मुज जल डमरू मध्य है ये रिसेंटली न्यूज़ में रहा है, देखता है कौन सा कथन इससे रिलेटेड सही है। पहला ऑप्शन बोल रहा है कि ये फारस की खाड़ी को ओमान की खाड़ी से जोड़ता है, बिल्कुल सही है। जो फारस की और जो ओमान की खाड़ी है उसको आपस में कनेक्टिविटी देने के लिए यही होर्मुज ही काम करता है। ठीक है, दूसरा ऑप्शन बोल रहा है कि ईरान ने अमेरिका को इसके जरिए यातायात पर रोक लगाने की चेतावनी दी थी। अभी लेटेस्ट अपडेट की मैं बात करता हूँ तो ये है इसकी लेटेस्ट अपडेट। रिसेंटली ईरान ने चेतावनी दी है कि वो जो अमेरिका है उसको इसके यातायात पर रोक लगा सकता है, ठीक है, आगामी टाइम में। ठीक है, जो अमेरिका इसके ज़रिए व्यापार करता है, इस जल मतलब संधि के जरिए, इस जलमार्ग के जरिए इस पर ईरान रोक लगा सकता है। ठीक है, तीसरा ऑप्शन बोल रहा है कि विश्व के 30% कच्चे तेल का व्यापार इसी से होता है। तो देखिए ये जो होर्मुज जल रास्ता है इसी के माध्यम से विश्व का 30% जो कच्चे तेल का व्यापार होता है वो इसी के जरिए होता है, ठीक है। तो ये चीज़ें भी आप ध्यान रखिएगा। तीन ऑप्शन सही है तो आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी सही है, ठीक है। चलिए अगला अपडेट देखते हैं अपना। अंतर्राष्ट्रीय शोध संस्थान द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत में 2001 से अब तक कितने वन नष्ट हो गए हैं? तो सही आंसर होगा आपका सोलह हेक् सोलह लाख हेक्टेयर, ठीक है। सोलह लाख हेक्टेयर जो है वन अब तक भारत में नष्ट हो चुके हैं 2001 से लेकर अब तक, ठीक है, इस रिपोर्ट के अनुसार, ठीक है। अब तक बोले तो 2018 तक की रिपोर्ट है, ठीक है, 2001 से और 2018 तक, ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। चलिए अगला अपडेट देखते हैं अपना। निम्न में से कौन पुरुष एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच में एम्पायरिंग करने वाली पहली महिला एम्पायर बनी है? तो सही आंसर होगा क्लेयर पोलोसेक। देखिए जो क्लेयर पोलोसेक है ये पुरुष वनडे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैचों में एम्पायरिंग बनने वाली या फिर एम्पायरिंग करने वाली पहली महिला एम्पायर बन गई है, ठीक है। ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, अच्छा अपडेट है, ठीक है, तो ये ध्यान रख लीजिएगा। चलिए इनकी मैं बात करता हूँ तो ये ऑस्ट्रेलिया से संबंधित है या फिर ऑस्ट्रेलिया की ये है, और इन्होंने इससे पहले कई सारे महिला अंतर्राष्ट्रीय मैचों में तो जो है इन्होंने पहले से एम्पायरिंग की है। लगभग पंद्रह अंतर्राष्ट्रीय मैचों में इसने महिला अंतर्राष्ट्रीय मैचों में इसने एम्पायरिंग की थी। लेकिन पुरुष की यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, देखिए पुरुष की यहाँ पे ध्यान रखिएगा, हम पुरुष की बात कर रहे हैं जिसमें इन्होंने पहली बार जो है एम्पायरिंग की है, ठीक है, पुरुष अंतर्राष्ट्रीय में क्रिकेट मैच में, ठीक है। चलिए देखिए एक और मैं आपको अपडेट बताता हूँ। इससे पहले जो इंडिया वर्सेज इंग्लैंड जो महिला टी ट्वेंटी विश्व कप हुआ था 2018 में, ठीक है, उसकी जो एम्पायरिंग की थी वो भी इसी के द्वारा की गई थी, ठीक है, क्लेयर पोलोसेक के द्वारा, ठीक है। चलिए अगला हम बात करते हैं। देखिए यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की बात की है, मैंने बताया जैसे कि, कि ऑस्ट्रेलिया की है, और ऑस्ट्रेलिया की थोड़ा सा बता देते हैं आपको, जो कैपिटल है वो है कैनबरा, और जो करेंसी है वो है ऑस्ट्रेलियन डॉलर, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है अपना, बीजिंग में संपन्न अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल महासंघ आईएसएसएफ विश्व कप 2019 में भारत ने कितने पदक जीते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपका सही आंसर होगा भारत ने इसमें चार पदक जीते हैं। देखिए भारत ने चार मेडल जीते हैं, जिसमें तीन तो इसमें गोल्ड मेडल यानी कि स्वर्ण पदक शामिल है, प्लस एक इसमें सिल्वर मेडल यानी कि रजत पदक शामिल है, ठीक है। तो ये ऐसे मिला के चार पदक इसमें जीते हैं भारत ने। और पदक तालिका की मैं बात करता हूं तो पदक तालिका में भारत ने पहला स्थान इसमें प्राप्त किया है चार पदक जीतकर, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है, ध्यान देखिए, ध्यान से देखिएगा इसको, ठीक है, नोट डाउन कर लीजिएगा।
बाकी यहाँ पे दूसरे स्थान पर जो रही है पदक तालिका में वो रहा है चीन, ठीक है, ये चीज़ भी आप ध्यान रख लीजिएगा। तो ये यहाँ पे हमने आईएसएसएफ विश्व कप चैंपियनशिप की बात की है, इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसी के साथ एक और क्वेश्चन जो मैं थोड़ा सा मैंने पिछले वीडियो में बताया था उसको और मैं अब कंप्लीट कर देता हूँ, यहाँ पे अलग से क्वेश्चन नहीं बनाया मैंने उसका। मैं बात कर रहा हूँ अब यहाँ पे जो एशियन कुश्ती चैंपियनशिप 2019 अभी रिसेंटली संपन्न हुई है, ठीक है, उसकी अगर मैं बात करता हूँ तो इसके अंदर भारत ने कितने पदक जीते हैं, 16 पदक जीते हैं, ध्यान रखिएगा 16 मेडल जीते हैं, जिसके अंदर एक तो इसके अंदर गोल्ड जीता था भारत ने और बाकी यहाँ पे छः इसके अंदर सिल्वर मेडल, यानी कि जो मतलब कि यहाँ पे कह सकते हो आप सिल्वर मेडल को रजत पदक, ठीक है, और बाकी यहाँ पे बचे हुए नौ पदक जो है वो क्या कौन से थे, कांस्य पदक थे, ठीक है। तो एक गोल्ड था, छः सिल्वर थे और नौ कांस्य पदक थे, इसे मिला के टोटल जो है भारत ने 16 पदक जीते हैं, ठीक है, ये चीज़ें आप ध्यान रखिएगा। और इसी के साथ भारत ने 16 पदक जीतकर पदक तालिका में आठवां स्थान प्राप्त किया है इस एशियन कुश्ती चैंपियनशिप में, ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। मैं यहाँ पे अभी एशियन कुश्ती चैंपियनशिप की बात कर रहा हूँ, ना कि इस वाले क्वेश्चन की, ठीक है। चलिए देखिए, यहाँ मैंने बताया कि एशियन कुश्ती चैंपियनशिप में एक गोल्ड जीता गया था भारत के द्वारा। यहाँ से मोस्टली गोल्ड के बारे में पूछा जाता है, गोल्ड विनर के बारे में, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा जो ये एक गोल्ड जीता है ये किसने जीता है, जो बजरंग पूनिया है उन्हीं के द्वारा ये गोल्ड जीता गया है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो एक बार फिर से मैं क्लियर कर देता हूँ आपको, जो आईएसएसएफ विश्व कप है इसके अंदर भारत ने चार पदक जीते हैं और जो एशियन कुश्ती चैंपियनशिप हुई थी उसके अंदर भारत ने सोलह पदक जीते हैं, ठीक है, दोनों ध्यान रखिएगा। चलिए अगला अपडेट देखते हैं अपना। अमेरिकी वैज्ञानिक नील जॉनसन निल्सन का हाल ही निधन हो गया है, ये किसके जनक माने जाते थे? सही आंसर होगा जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, इसी के जनक इनको कहा जाता है, इनका इसमें महत्वपूर्ण योगदान था, ठीक है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में मैंने कई वीडियोज में बताया है, एक वर्चुअल रियलिटी मतलब कि मतलब कि आप कह सकते हो कि वर्चुअल जो है रियलिटी इमेज बनती है, उसी को जो है आर्टिफिशियली ये एआई नाम दिया गया, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। चलिए अगला अपडेट देखते हैं अपना। निम्न में से किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस मनाया गया है? सही आंसर होगा ये मनाया गया है उनतीस अप्रैल को इंटरनेशनल या फिर वर्ल्ड डांस डे जो है मनाया गया है, ठीक है। ये चीज़ें उनतीस अप्रैल को ही क्यों मनाया गया है ये तो आपको ध्यान रखना है। उनतीस अप्रैल को एक फ्रांसीसी प्रसिद्ध डांसर थे जिनका नाम था Jean Georges, sorry Jean Georges, Jean Georges जो प्रसिद्ध फ्रांस के डांसर थे, उन्हीं के बर्थ बर्थडे पर जो है ये मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय डांस डे या नृत्य दिवस, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रख सकते हैं।
चलिए अगला अपडेट देखते हैं अपना। निम्न में से किसे वायुसेना का नया वॉइस चीफ नियुक्त किया गया है? तो सही आंसर होगा राकेश कुमार सिंह को। देखिए नया वॉइस चीफ वायुसेना का एयर चीफ, नया एयर वॉइस चीफ कौन बना है? राकेश कुमार सिंह बने हैं, ठीक है। देखिए वॉइस चीफ जो पद होता है वायुसेना में, ये दूसरा सबसे बड़ा पद होता है, सेकंड लार्जेस्ट पद होता है वायुसेना का या फिर एयरफोर्स का, ठीक है। फर्स्ट होता है चीफ और दूसरा होता है उसके नीचे वॉइस चीफ, ठीक है। तो वॉइस चीफ कौन है? राकेश कुमार है, जिन्होंने किन का स्थान लिया है? अनिल खोसला का स्थान लिया है, ठीक है। और यहाँ पे चीफ के बारे में बात करता हूँ तो चीफ कौन है वर्तमान में? B S Dhanoa. B S Dhanoa वर्तमान में वायुसेना के चीफ हैं और वॉइस चीफ अब कौन बन गए हैं? राकेश कुमार सिंह बन गए हैं, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट अपडेट देखिए, हाल ही प्रकाशित पॉलिटिक्स ऑफ जुगाड़ नामक पुस्तक किसने लिखी है? सही आंसर होगा सबा नकवी ने ये पुस्तक लिखी है, पॉलिटिक्स ऑफ जुगाड़ द कलेक्शन, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। देखिए नाम से वैसे आपको पता चल रहा होगा इस पुस्तक में क्या बताया गया है। इस पुस्तक में बताया गया है कि जो लोकसभा चुनाव जो अभी हो रहे हैं उसके बाद बनने वाली जो सरकार होगी उसी के बारे में इसमें विश्लेषण किया गया है, ठीक है। ये जो सबा नकवी है ये कौन है? ये एक भारतीय वरिष्ठ पत्रकार है, ठीक है। ये भी आप ध्यान रखिएगा, इन्हीं के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है, ठीक है। फिर देखिए अगला अपडेट है अपना, निम्न में से किस खिलाड़ी को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2019 के लिए नामित किया है या सेलेक्ट किया है, ठीक है। तो आपका सही आंसर होगा उपरोक्त दोनों। देखिए बजरंग पूनिया और विनेश फोगाट ये दोनों भारतीय पहलवान है। ये पुरुष पहलवान है बजरंग पूनिया और जो विनेश फोगाट है ये महिला पहलवान है, ठीक है। इन दोनों को इसके लिए घोषित किया गया है, ठीक है। जो नेक्स्ट जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार होगा उसके लिए, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। इससे पहले का किसे दिया गया था आपको याद हो, मैंने बताया था आपको, इसके पहले का जो पिछला वाला राजीव गांधी खेल रत्न दिया गया था वो किसे दिया गया था? विराट कोहली को और मीराबाई चानू को दिया गया था, आपको याद हो तो, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप ध्यान रखिएगा। चलिए अगला अपडेट देखते हैं। देखिए सीपरी की रिपोर्ट आ गई है इस बार की, और इस बार जो रिपोर्ट जारी की है सीपरी ने, इसके अनुसार 2018 में सेना पर खर्च करने के मामले में भारत कौन से स्थान पर है? देखिए जो सेना होती है कंट्रीज़ की, उसके पर खर्च करने के मामले में ये रिपोर्ट रैंकिंग दी जाती है, और इस मामले में भारत का जो स्थान है वो कौन सा स्थान आ गया है इस बार? चौथा स्थान आ गया है, ठीक है। 2018 की रिपोर्ट है ये जो अभी जारी की गई है, ठीक है। तो सेना पर खर्च करने वाला चौथा सबसे बड़ा देश है इंडिया। अगर मैं बात करता हूँ पहला सबसे बड़ा देश कौन सा है, तो यहाँ आप देख सकते हो यूएसए।
यूएसए जो है सेना पर जो है खर्च करता है सबसे ज़्यादा। उसके बाद में चीन सबसे ज़्यादा खर्च करता है, सबसे दूसरा सबसे ज़्यादा खर्च करने वाला देश है। और उसके बाद जो है आता है सऊदी अरबिया और उसके बाद आता है हमारा इंडिया, ठीक है। उसके बाद फ्रांस है, रसिया, इस तरीके से है, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। तो या तो मोस्टली पहला पूछा जाता है या फिर दूसरा, या फिर आप जो है भारत के बारे में पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो भारत जो है सेना पर तीन पॉइंट सात प्रतिशत खर्च करने के साथ ही चौथे स्थान पर है और टोटल छत्तीस प्रतिशत यूएसए खर्च करता है, चौदह प्रतिशत जो है चाइना करता है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। चलिए अब देखते हैं अगला अपडेट है अपना। देखिए, और पिछले साल की मैं बात कर देता हूँ आप थोड़ा सा। पिछले साल जो इससे पहले वाली जो रिपोर्ट थी उसके अंदर भारत जो है पाँचवें स्थान पर था, यानी कि एक स्थान ऊपर आ गया है भारत इस बार, ठीक है। चलिए अगला अपडेट देखते हैं। सरकार ने गेहूं के आयात पर नियंत्रण करने के लिए सीमा शुल्क को 30% से बढ़ाकर कितना कर दिया है? काफ़ी अच्छा अपडेट है। आंसर होगा आपका 40% कर दिया है। घरेलू उपभोग को बढ़ावा देने के लिए साथ ही जो आयात करते हैं दूसरे देशों से गेहूं का, उस पर काबू पाने के लिए ही ये सीमा शुल्क बढ़ा दिया है। पहले कितना था? 30% था और अब कितना कर दिया है? 40% कर दिया है, ठीक है। फिर देखिए आज की जो क्विज है इसका आंसर आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। देखिए नवंबर दिसंबर 2018 में जो पुरुष हॉकी विश्व कप हुआ था उसका आयोजन किस राज्य के द्वारा किया गया था ये आपको बताना है। आंसर जरूर लिखिएगा कमेंट बॉक्स में। इसके डिस्कशन जो है आंसर हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और आगे के अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching us. धन्यवाद।